ठीक है तो B F S LevelOrderTraversal देखते हैं iterative वर्जन। अभी इसके पहले हमने क्या देखा था, रिकर्सिव वर्जन। अब हम देखेंगे iterative वर्जन। इसके हम इतने प्रॉब्लम्स कर लेंगे कि तुम्हें जो इसका स्केलेटन कोड है ना वही रट जाएगा। BFS तो बहुत फेमस ट्रेवर्सल है, LevelOrderTraversal है और बहुत जगह यूज़ होता है। अब देखो डीएफएस में क्या था कि जैसे कि मेरे पास पास एक ट्री है वन टू और थ्री, ठीक है, अभी ऐसा ट्री है। उसमें मैं क्या कर रहा था, या तो एक टाइम पे सिर्फ लेफ्ट सब ट्री को हैंडल कर रहा था, फिर दूसरे टाइम पे राइट सब ट्री को हैंडल कर रहा था। बट LevelOrderTraversal में हम एक टाइम पे दोनों ट्रीज के एलिमेंट को डील करेंगे, इसलिए ये अलग टाइप का ट्रेवर्सल आया है। ये है BFS की खासियत, ठीक है। तो ये ट्री को थोड़ा बड़ा बना लेता हूँ मैं, one two three four five six, ठीक है, जैसा ग्राफ था वैसे ही बना है। और ये ट्रेवर्सल कैसा हुआ, ये, ये और ये। अब क्योंकि हमने डीएफएस में स्टैक यूज़ किया था आइटरेटिवली करते समय, यहाँ पे हम कौन सा डेटा स्ट्रक्चर यूज़ करेंगे। देखो यहाँ पे मैंने क्या बोला, वन आया, ठीक है। अब इस लेवल पे अगर मैं इसको लेवल वन बोलूँ, लेवल टू बोलूँ और ये लेवल थ्री है। लेवल टू पे मैंने शुरू किया आइटरेट करना, फिर टू आया, फिर थ्री आया, फिर लेवल थ्री पे फोर फाइव सिक्स, ठीक है। जैसे जैसे मैं आइटरेट करता जा रहा हूँ वो प्रिंट करता जा रहा हूँ, मतलब फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, जो आ रहा है वो उसी समय निकल जा रहा है। ये कौन सा डेटा स्ट्रक्चर फॉलो करता है, ये चीज़ क्यू फॉलो करता है, इसलिए यहाँ पे हम क्यू यूज़ करेंगे। और एक चीज़ और देखो, ये चीज़ रेपिटेटिव है, है ना, इस लेवल पे भी सेम चीज़ करना है मुझे, इस लेवल पे भी सेम चीज़ करना है, इस लेवल पे भी सेम चीज़ करना है। तो इसके लिए हम यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, वाइल लूप, ठीक है। अब वाइल लूप में मैं क्या डालूंगा वो बताता हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पे एक तो कंडीशन और इसके अंदर का जो भी है कोड वो हमें देखना है, है ना। अब ये तो समझ में आया कि वाइल लूप यूज़ होना है और एक क्यू डेटा स्ट्रक्चर यूज़ होना है, ठीक है, एक क्यू। अब मैंने एक रूल बनाया कि हर एक आइट्रेशन में, ठीक है, ये एक पूरा एक आइट्रेशन है, हर एक आइट्रेशन में जब लूप शुरू हो रहा होगा मेरे पास इंफॉर्मेशन हो ये कि क्यू में जितने भी एलिमेंट्स हैं ना वो एक लेवल के हैं, ना उसके ऊपर के लेवल के ना उसके नीचे के लेवल पे, यहाँ पे है ना, बिल्कुल आइट्रेशन शुरू होते समय। इसके बाद तुम कुछ भी कर सकते हो क्यू के साथ, लेकिन यहाँ पे मेरे पास क्यू में एक लेवल की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए और उसमें जितने भी एलिमेंट्स हों वो सेम लेवल को बिलोंग करने चाहिए। क्यों? देखो भाई, इसी से तो मैं LevelOrderTraversal कर पाऊंगा ना, हर आइट्रेशन में मुझे एक लेवल की इंफॉर्मेशन चाहिए। तो यहाँ पे मैं चाहूँगा कि मेरे पास क्यू के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हों उसमें एक लेवल के एलिमेंट्स हों, ठीक है। इससे मैं क्या करूँगा, इससे मैं इसका साइज़ निकाल लूँगा, उससे मुझे पता चल जाएगा कि उस लेवल में कितने एलिमेंट्स हैं, ठीक है। तो int L equal to Q dot size, ठीक है। तो शुरू करने से पहले, शुरू करने से पहले मैं क्या पुश करूँगा, फिर यहाँ पे रूट पुश करूँगा।
है ना, जिससे जब मैं फर्स्ट टाइम इस लूप में आऊँ तो मेरे पास सिर्फ फर्स्ट लेवल के एलिमेंट्स होने चाहिए, जो कि है एक ही एलिमेंट है, ठीक है। तो वाइल के अंदर क्या कंडीशन आनी चाहिए, अगर मेरा ये रूल है, वाइल के अंदर ये कंडीशन होनी चाहिए कि क्यू एम्प्टी नहीं होना चाहिए। जैसे क्यू एम्प्टी हो गया मतलब तुम्हारा LevelOrderTraversal खत्म हो गया, उस लेवल पे एक भी एलिमेंट्स नहीं है, तुमने ये रूल बनाया था, राइट। तो जैसे ही तुम्हारे पास क्यू एम्प्टी हुआ तो वो लेवल खत्म हो चुका है, तुम एंड पे आ चुके हो, उस लेवल पे एक भी एलिमेंट्स नहीं है, तो तुम्हारा LevelOrderTraversal खत्म हो गया। शुरू किया और एंड पे आ गया और एंड पे एक भी एलिमेंट्स नहीं, मतलब तुम लास्ट लेवल क्रॉस कर चुके हो। तो तुम यहाँ पे चेक करोगे कि queue should not be empty. देखो ऐसे कोई नहीं समझाने वाला है यहाँ पे, है ना, कि ये मैं लिख क्यों रहा हूँ। लोग सीधा कोड लिखना शुरू कर देते हैं और उसको ड्राई रन करने लगते हैं, बट ये क्यों लिख रहा हूँ मैं, यहाँ पे क्यों आना चाहिए, ये रूल कैसे बनाए, किसने, किसी ने इंप्लीमेंट करते समय ये तो सोचा ही होगा, राइट, कि हर आइटरेशन में मैं एक लेवल को प्रिंट करूँगा और आइटरेशन के शुरू होते समय मुझे क्यू में उतने ही एलिमेंट्स चाहिए जितने एक लेवल पे हूँ, जिस लेवल पे हूँ मैं, उससे मुझे एल मिल जाएगा। अब एल से क्या करूँगा मैं, LevelOrderTraversal, है ना। एल के लिए क्या, देखो यहाँ पे मैं फॉर लूप चलाऊंगा, ठीक है, for int I equal to zero, I should be less than L, I plus plus, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा मेरा LevelOrderTraversal, मतलब यहाँ पे मैं अपने आंसर को स्टोर करूंगा हर लेवल को, ठीक है। अब यहाँ पे तुम एक चीज़ और कर लो, एक टेम्प वेक्टर ले लो, है ना, एक टेम्प वेक्टर ले लो, वेक्टर ऑफ इंट। ये क्यों चाहिए तुम्हें? ये मुझे इसलिए चाहिए कि इस लेवल की इंफॉर्मेशन इस टेम्प में डाल दूंगा मैं, क्योंकि मेरे पास शुरू में एक टू डी वेक्टर है, राइट, शुरू में टू डी वेक्टर है, उस टू डी वेक्टर में इस टेम्प को डालूंगा मैं एक एक करके, है ना। जीरोथ इंडेक्स पे फर्स्ट लेवल की इंफॉर्मेशन, फर्स्ट इंडेक्स पे सेकंड लेवल की इंफॉर्मेशन, सो ऑन, ठीक है। तो यहाँ पे मैं टेम्प डॉट पुश बैक कर देता हूँ एक तो क्यू के फ्रंट को। तो यहाँ पे मैं क्या कर लेता हूँ ना, एक, अ, इसको स्टोर कर लेता हूँ नोड में, अ, टी क्यू डॉट फ्रंट, ठीक है। इससे मैंने क्या किया कि क्यू के फर्स्ट में, देखो इस लेवल पे हूँ ना, तो मेरे पास सिर्फ टू और थ्री होना चाहिए, ये मैंने रूल बनाया था, है ना। तो क्यू फ्रंट क्या है, सबसे पहला एलिमेंट इस लेवल का, तो इसको लूंगा मैं। अब मेरे पास फ्रंट का एलिमेंट आ चुका है तो मैं इसको पॉप कर देता हूँ, है ना। अभी कोई ज़रूरत नहीं है, हो गया भाई तुम्हारा, तुम प्रिंट हो रहे हो, क्या दिक्कत है तुम्हें, ठीक है। तो ऐसे करते करते मैं इस लेवल की इन्फॉर्मेशन तो निकाल लूँगा, इस लेवल की इन्फॉर्मेशन निकाल लूँगा, फिर नेक्स्ट आइटरेशन में मेरे पास थ्री आएगा, मैं उसको लूँगा और उसको पॉप कर दूंगा। ऐसे तो मेरा क्यू एम्प्टी हो जाएगा, राइट, है ना। और एक चीज़ और, यहाँ पे, अ, टेम्प डॉट पुश बैक भी कर दूंगा, यहाँ पे टेम्प डॉट पुश बैक क्या पुश करूँगा, टी की वैल्यू, है ना। ये मेरे टेम्परेरी एरे में हर लेवल के एलिमेंट्स की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, राइट। ये चीज़ तो मुझे करनी है, लेकिन मैं अगर पॉप करता गया, पॉप करता गया, पॉप करता गया, ऐसे तो मेरा क्यू एम्प्टी हो जाएगा और नेक्स्ट आइटरेशन पे आऊँगा तो मैं इसके नेक्स्ट लेवल के एलिमेंट्स को कैसे देखूँगा। तो उसी के साथ साथ जब तुम पॉप करने वाले हो तो क्यों ना तुम क्यू में इसी के चिल्ड्रन की इंफॉर्मेशन डाल दो उसी के साथ साथ, क्योंकि फर्स्ट इन फर्स्ट आउट होता है, राइट। तो अगर टू के चिल्ड्रन है तो वो पहले आएंगे, क्योंकि थ्री बाद में आ रहा है तो थ्री के चिल्ड्रन बाद में आएंगे क्यू में, अगर तुमने टू के चिल्ड्रन पहले डाले, क्योंकि तुम क्यू यूज़ कर रहे हो, है ना, तुमने टू के चिल्ड्रन पहले डाले तो वो पहले आएंगे और थ्री के चिल्ड्रन डाले वो टू के चिल्ड्रन के बाद आएंगे। तो यही तो चाहिए मुझे नेक्स्ट लेवल में भी, है ना। तो उसी के साथ साथ मैं चेक कर लूँगा कि अगर टी का लेफ्ट है, है ना, अगर टी का लेफ्ट है मतलब भाई उसका लेफ्ट सब ट्री और राइट सब ट्री होना भी तो चाहिए ना, तो अगर है तो क्यू में पुश कर दो, है ना। क्यू में क्या पुश करोगे, टी ऑफ लेफ्ट। और similarly if T of right है तो क्यू डॉट पुश कर दो टी ऑफ राइट, ठीक है। ये हो गया तुम्हारा एक LevelOrderTraversal एक लेवल का। इससे क्या होगा, तुम्हारे पास एक टेम्परेरी आंसर आ जाएगा एक लेवल का, उसमें सारे एलिमेंट्स होंगे उस लेवल के। तो अब तुम फाइनल आंसर में, फाइनल आंसर में पुश बैक कर सकते हो, पुश बैक कर सकते हो किसको, टेम्प को। और जब तुम नेक्स्ट आइटरेशन में जा रहे होगे ना तो तुम्हारे इसके नेक्स्ट लेवल के एलिमेंट्स होंगे, समझ रहे हो क्यों, क्योंकि तुमने वो चीज़ यहाँ से देख ली ना, टू के चिल्ड्रंस डाल दिए और थ्री के चिल्ड्रंस भी डाल दिए क्यू में, और उसको पॉप भी कर दिया, किस एलिमेंट को, टू को पॉप किया है ना, और फोर और फाइव है ना, ये थ्री के तो बाद में ही रहेंगे, तो इसका टेंशन मत लो कि कहीं फोर पॉप ना हो जाए। एलिमेंट्स उतने ही पॉप होंगे जितने इस लेवल पर हैं, क्योंकि ये एल मेरे पास पहले आ गया था, समझ रहे हो। अब ये एलिमेंट्स सेम चीज़, अब सेम चीज़ सेम लेवल थ्री के लिए ये आइटरेशन चलेगा और वो तुम्हारा आंसर स्टोर करा देगा, ठीक है। इसके बाद तुम्हारे पास फाइनल आंसर आ जाएगा और उसको रिटर्न करा देना, और कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो I hope समझ में आया होगा। इसको चलो जल्दी से कोड करते हैं, ठीक है। तो चलो iterative वर्जन कोड करते हैं। कोड करने से पहले मैंने कुछ चीज़ें ऑलरेडी इनिशियलाइज कर ली हैं। एक तो क्यू और ये तुम्हारा जो आउटपुट टू डी वेक्टर है जिसमें मुझे आंसर स्टोर करना है, ठीक है। सबसे पहले मैं चेक कर लेता हूँ ना कहीं रूट है कि नहीं। अगर रूट नहीं है तो कोई पॉइंट ही नहीं हुआ। तो सबसे पहले चेक लगाते हैं रूट का, है ना। इफ रूट देन क्या करो, क्यू डॉट पुश बैक, क्या पुश बैक करना है, रूट। ये पहले लेवल का रूट है, है ना। अब इसके बाद क्या लिखेंगे हम, वाइल लूप, है ना। वाइल में क्या लिखेंगे, कंडीशन में क्यू डॉट एम टी क्यू डॉट एम टी, ठीक है। जब तक क्यू एम टी नहीं हो जाता तब तक हमें ये करना है। और वाइल के स्टार्टिंग में क्यू के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं ना वो सारे क्या हैं, एक लेवल को बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो मैं इसका साइज़ निकाल लेता हूँ, वो लेवल का कितना साइज़ है, है ना, उसमें कितने एलिमेंट्स हैं। तो क्यू डॉट साइज़, ये मेरा रूल था, है ना, यही मेरा ओनली रूल था। अब क्या करूँगा, एक टेम्प वेक्टर रख लेता हूँ, है ना, वेक्टर ऑफ इंट, एक टेम्प वेक्टर है ना, एक लेवल के इन्फॉर्मेशन निकालने के लिए, है ना, स्टोर करने के लिए बेसिकली। अब क्या करता हूँ, फॉर लूप चला लेता हूँ। फॉर लूप में मैं लेवल के एलिमेंट्स को ट्रेवर्स करूँगा, ठीक है। क्यू में जितने भी एलिमेंट्स हैं वो एक लेवल को बिलोंग करते हैं जो, है ना। For int I equal to zero, I should be less than क्या, एल आई प्लस प्लस, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करूँगा मैं, एक टेम्प नोड बना लेता हूँ, ट्री नोड, इसको मैं टी बोल देता हूँ, और ये क्या हो जाएगा, क्यू डॉट फ्रंट, निकालो भाई पहली नोड, है ना, पहला एलिमेंट एक लेवल का, जब तुम शुरू कर रहे होगे इस फॉर लूप को। तो तुम चेक कर लो कि टी का लेफ्ट है कि नहीं, अगर है तो उसको क्यू में पुश कर दो। तो इफ टी ऑफ लेफ्ट, अगर ऐसा है तो क्यू डॉट पुश बैक, क्या पुश करना है तुम्हें, टी ऑफ लेफ्ट, ठीक है। और सेम चीज़ तुम्हें राइट के साथ करनी है, तो इसको कॉपी कर देता हूँ मैं, यहाँ पे बस क्या करूँगा, राइट कर दूंगा और यहाँ भी राइट कर दूंगा, ठीक है। अब क्यू में तो आ गए एलिमेंट्स, अब अपने टेम्प वेक्टर में भी वो एलिमेंट को ले लेते हैं, राइट, करंट लेवल के एलिमेंट को, तो वो हो जाएगा temp dot push back. Temp dot push back में क्या होगा, T of val, T of val, ठीक है। और क्या करोगे, फाइनल चीज़ क्यू डॉट पॉप, है ना, फ्रंट से उस एलिमेंट को हटा दोगे, उसका काम खत्म हो गया भाई, उसकी क्या ज़रूरत है, है ना। और आउटपुट में पुश कर दो ये पूरे टेम्प को, ठीक है, डॉट पुश बैक, क्या पुश करोगे तुम, टेम्प को, ठीक है, टेम्प को पुश कर दिया। और कुछ करने की ज़रूरत है क्या, नहीं, बस अब यहाँ पे तुम्हें आउटपुट को रिटर्न करना है। इसको रन करके देखते हैं। ओ सॉरी, क्यू में पुश बैक नहीं होता है, सिर्फ पुश होता है, है ना। वेक्टर की आदत लग गई ना, तो यहाँ पे मैंने पुश बैक कर दिया। It's not push back, it's only push, ठीक है। और कुछ तो हाँ, ये एक सॉरी सॉरी, अच्छा यहाँ पे ये तो रहेगा पुश बैक, और कुछ है क्या, आ, नहीं, ठीक है, ठीक है, तो चल गया ये। अब इसको सबमिट करके देखते हैं, सबमिट भी हो गया है ना। अब आई होप कोई दिक्कत नहीं आई होगी, ये बहुत ही सिंपल था। अगर नहीं समझ में आया तो दोबारा देखो, ईजिली समझ में जाएगा। अब क्योंकि हमने ट्रेवर्सल अच्छा खासा कर लिया है, अब हम इसके अच्छे अच्छे प्रॉब्लम्स करेंगे, है ना, इसे थोड़ा और स्ट्रॉन्ग करने के लिए। अब हमें पता है कि डी एफ एस क्या है, BFS क्या है, रिकर्सिवली कैसे करते हैं, इटरेटिवली कैसे करते हैं। ये बहुत सारे वीडियोस थे, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो इंटरव्यू पर्सपेक्टिव से भी, प्लेसमेंट में तो बहुत पूछा जाता है, और ये तुम्हें इन जनरल पता होना चाहिए। binary trees बहुत जगह यूज़ होता है, तो तुम्हें उसके ट्रेवर्सल टेक्निक्स अच्छे से आने चाहिए। I hope you enjoyed the video. तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं अब।